नमस्कार दोस्तों सर्वेभ्यो नमा हैं आज हम सुक्ती देखते हैं और सुक्ती का मतलब है अनुकरणिये वचन अनुकरणिये वचन जिसका हम अनुकरण करें जिसका अनुकरण करने से हमारा जीवन हर्स और उल्लास से परिपूर्ण हो जाए हर एक शित्र में हमारी उन्नती हो अर्धर्थ यदि हम अच्छे मार का अनुसरन करते हैं अच्छे ज्यान का अनुसरन करते हैं अच्छे गुनों को ग्रहन करते हैं तो निश्चित रूप से सपलता प्राप्ट होती है तो आईए जानते हैं इस सुक्ती के माध्यम से एक नई सिख्षा ए पथे पदम अर्पयंती ही सुर्थ वन्तो अपी रजो निमी लिता सुर्थ वन्तो अपी विद्वान होने पर भी सुर्थ वन्ता है जो वेदूं पुराणूं धर्म सास्त्रों का ध्यन करते हैं जिनको बहुत अच्छा ज्यान होता है ऐसे विद्वान लोग भी रजो निमी लिता है रजो गुन से युक्त होने पर अर्धात भोग विलास में युक्त होने पर एपथे पदम अर्पयंती ही निश्यत्रों से एपथे कुमार्ग पर पदम अर्पयंती चलने लगते हैं विद्वान लोग भी रजो गुन से युक्त होने पर निश्यत्रों से ही कुमार्ग पर चलने लगते हैं इसलिए इस सुक्ती से हमें ये सिक्षा मिलती है कि हमें रजो गुन से दूर रहना चाहिए हमें सत्व गुन की और अग्रशर होना चाहिए जिसके माध्यन से हमारे जीवन में अच्छे कर्म हों धन्यवाद